आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ मकर संक्रांति स्पेशल तिल गुड़ गज्जक की recipe. So hello everyone, mummy ki rasoi Hindi channel में आप लोग का स्वागत है। अब संक्रांति पर ये आप लोग का गज्जक बहुत ही ज़्यादा फेमस है, एक अलग तरीके से बनाएंगे, आसानी तरीके से बनाएंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं, स्पेशल तिल गुड़ गज्जक। अब तिल गुड़ गज्जक बनाने के लिए क्या करेंगे, हम ले लेंगे तिल को, साथ में मूंगफली के दाने को, साथ में हम ले लेंगे गुड़ को। अब हम क्या करेंगे, गैस पर चढ़ा देंगे कढ़ाई और हम इसमें डाल देंगे तिल। अब इसमें तिल और गुड़ का कोई मेजरमेंट नहीं, आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। तो हमने इसमें दो सौ ग्राम तिल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको भून लेंगे। भूनने से इसका फ्लेवर अच्छा आएगा। तो गैस की फ्लेम को हाई पर रखकर बिल्कुल भी ना भूलें, एकदम लो फ्लेम पर आप लोग को रखकर भूनना होता है। जब आप लोग इसको भूनेंगे तो एक अलग ही फ्लेवर आएगा और साथ में इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा, आप लोग देख सकते हैं वीडियो में। तो बस भुनकर तैयार हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको नीचे उतार लेंगे। अब हम क्या करेंगे, फिर से इसी कढ़ाई में डाल देंगे मूंगफली के दाने को। तो मूंगफली के दाने को भी डालकर भून लेंगे। तो जैसे कि हमने दो सौ ग्राम तिल यूज़ किया तो हम सौ ग्राम मूंगफली के दाने इसमें डाल रहे हैं। आप लोग अपने हिसाब से करके बना सकते हैं, जितना आप लोग तिल लेंगे उसके हिसाब से मूंगफली के दाने को डाल दीजिएगा। तो बस ये आप लोग का बादाम भी भुनकर तैयार हो गया। अब हम क्या करेंगे, फिर से उसी कढ़ाई में डाल देंगे गुड़ को। तो गुड़ को आप लोग को क्या करना है, कद्दूकस पे या तो पूरा घिस के डाल दे या तो चाकू की सतह से तुम छोटे छोटे पीसेस में कट करके डाल सकते हैं। ऐसे करने से थोड़ा गैस कम लगेगा, जल्दी जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। हल्का सा आप लोग एकदम पानी डाल देना है, पानी बिल्कुल भी ज़्यादा मत डालिएगा। अब हम क्या करें, गुड़ को पिघला लेंगे। तो I hope कि आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरीके से समझ आ रहा होगा। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। चार से पाँच मिनट के बाद आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसको और अच्छी तरीके से पका लेंगे। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम क्या करेंगे, इसमें घी डाल देंगे। तो आधा चम्मच डाल देंगे घी को। घी को डालने से शाइन आ जाता है और साथ में एक अलग ही फ्लेवर आ जाता है। तो आप लोग घी को ज़रूर डालिएगा। अगर आप लोग को अच्छा ना लगे तो छोड़ सकते हैं, बट अगर आप लोग को अच्छा लगे तो ज़रूर डालिएगा। और हम क्या करेंगे, इसको अच्छी तरीके से पका लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि पहले कैसा था अब कैसा हो गया। अब हम इसमें डाल देंगे हल्का सा बेकिंग सोडा, यानी कि खाने का सोडा, जिसको मीठा सोडा बोला जाता है। इसको डालेंगे तो अभी मैं आपको बताऊंगी क्या होने वाला है।
अच्छे तरीके से मिला लेंगे और आप लोग आप लोग देख सकते हैं कि एकदम पूरा लाइट लाइट सा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हल्का सा पानी में डाल देंगे और हम इसको चेक करेंगे कि बनकर तैयार हुआ है कि नहीं। तो इसमें आप लोग का जो चाशनी है ना वो खिंचाव नहीं चाहिए। आप लोग जब इसको तोड़े तो आराम से टूट जाना चाहिए, मतलब कि आप लोग का ये चाशनी बनकर तैयार हो गया है सही तरीके से। तो देखिए मीठा सोडा डालने से क्या होगा, गुड़ गज्जक को बनाएंगे उसको तोड़ेंगे ना तो आसानी तरीके से टूट जाएगा, नहीं तो ऐसे बनाएंगे ना मतलब बिना मीठा सोडा के तो जल्दी टूटेगा नहीं। तो अब हमने क्या किया, तिल और साथ में जो मूंगफली के दाने लिए थे ना उसको मिक्सी के जार में पीस लिया है। बिना पानी डाले आप लोग को हल्का सा ऐसे दरदरा करके पीस लेना है और आप लोग को सबको डाल देना है फटाफट। अब आप लोग को सारे प्रोसेस को करना है, मिलाते जाएंगे। ये जो आप लोग का प्रोसेस है ना पूरा जल्दी जल्दी होना चाहिए, अगर आप लोग छोड़ देंगे तो फिर वो ढंग से नहीं बन पाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हल्का सा बादाम को डाल देंगे। पहले से हमने बचा कर रख लिया था, रोस्टेड बादाम को डाल दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, फटाफट सारे मिश्रण को इसको डाल देंगे। किसी भी आप लोग बर्तन पर रख सकते हैं, तो आप लोग किसी भी लकड़ी पर रख सकते हैं। ऊपर से आप लोग को तिल को डाल देना है और हम अब हम क्या करेंगे, सबको मिलाएंगे। फटाफट आप लोग को सेब डाल देना है इसमें। तो पहले आप लोग नीचे तिल को रख लीजिएगा, फिर आप लोग ऊपर से तिल को रख लीजिएगा। अब आप लोग क्या करेंगे, बेलन की सहायता से हल्के हाथों से इसको आराम आराम करके बेलेंगे। पूरा अच्छी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो है ना बहुत ही ज़्यादा आसान रेसिपी। बस आप लोग को वीडियो को ध्यान से बने रहना है और आप लोग को अच्छे तरीके से समझ आएगा। I hope. Channel पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो हमने इसको हल्के हाथों से एकदम इसको बेला है। अगर आप लोग टाइट हाथ से बेलेंगे तो वो फिर ख़राब बन जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, चाकू की सहायता से इसमें कट लगा लेंगे। तो आप लोग अपने हिसाब से कोई सा भी शेप डाल सकते हैं। तो हमने सिंपल स्क्वायर शेप डाल दिया है इसमें। तो अब हम क्या करेंगे, इसको आधा घंटे तक छोड़ देंगे। आधे घंटे बाद हम इसको खाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। बहुत ही आसानी तरीके से मैंने आप लोग को बता दिया है। तो आप लोग इसको मकर संक्रांति पर ज़रूर बनाकर खा सकते हैं, या अगर आप लोग को सर्दियों में जब भी कुछ ऐसे ही खाने का मन करे ना तो खा सकते हैं मीठा मीठा। तो आधे घंटे के बाद आप लोग देख सकते हैं एकदम अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको तोड़कर दिखाएंगे आपको। तो जब हम इसको तोड़ेंगे तो आप लोग देख सकते हैं आसानी तरीके से टूट जा रहा है। तो ये है हमारा बेकिंग सोडा का कमाल। तो चलिए मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ। बनाइए, खाएं, एंजॉय करें। Thank you so much for watching this video.